हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है मेरे चैनल Swaad+ में। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। खुशियों का मौसम आ गया है, होली का मौसम है, रंगों का मौसम है और त्योहारों का मौसम है। तो इस मौसम में मिठाई सभी के घर में बनेगी, स्वीट रेसिपी सभी के घर में बनेगी, गुजिया बनेगी, कुछ पुए बनेंगे। तो बहुत सारी ऐसी रेसिपी हर जगह हर किसी के घर में बनेगी और सभी रेसिपी को बनाने के लिए हमें खोए की ज़रूरत पड़ेगी। तो आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही थोड़े से काजू के साथ बनाऊंगी एक ऐसी खोए की रेसिपी जिसको देखकर आपका दिल बिल्कुल खुश हो जाने वाला है। आप फटाफट वीडियो को लाइक भी करेंगे और शेयर भी करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उम्मीद है आप सब्सक्राइब भी करेंगे। तो बिना देरी के चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत कर लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिया है करीब 10 काजू। तो ये बिल्कुल फ्रेश काजू हैं, जैसे हम बाज़ार से लेके आते हैं। ना इसे हमें भिगोना है ना ही और कुछ करना है। तो आप 10 काजू को ले लीजिए। इसको आप क्या कीजिए, जो मिक्सी का छोटा वाला बाउल होता है उसमें डाल करके आप अच्छे से बिना पानी वगैरह डाले बढ़िया से इसका फाइन पाउडर बनाना है। आपको इसमें कुछ भी नहीं डालना है। तो ये देखिए मैंने सारे काजुओं का पाउडर बना लिया है, वो भी बिल्कुल फाइन। तो आप पल्स मोड पे जब काजू का पाउडर बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे से ग्राइंड हो जाता है, बिल्कुल भी काजू अपना तेल नहीं छोड़ता है। तो पाउडर मैंने बना लिया है। अब इसको निकाल करके एक बाउल में रख देंगे साइड पे। इसका काम हमें बाद में लगेगा, तब तक हम आगे का और भी प्रोसेस कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया फाइन पाउडर बनके तैयार हुआ है। अब गैस पे चढ़ाएंगे एक कढ़ाई। तो आप कोई भी मोटे तले की कढ़ाई बर्तन यूज कर सकते हैं। इसमें डालेंगे हम एक कप दूध। तो एक कप दूध है, लेकिन ये वेट में आधा लीटर दूध है, यानी 500 एम एल दूध है। अब दूध में हमें अच्छे से उबाल लानी है। तो दूध में उबाल लाने के लिए हमें यहाँ पे दूध को पकड़ के बैठने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ना ही अपने हाथ को दर्द करने की ज़रूरत है। आप क्या कीजिए, दूध को बिल्कुल हाई फ्लेम पे रख दीजिए। इसमें इस तरीके से बीच में कड़छी, चम्मच जो भी आप जिससे भी चला रही हैं उसको बीच में डाल दीजिए। अब दूध आपका उबलता रहेगा बिल्कुल हाई फ्लेम पे, लेकिन दूध आपका बिल्कुल ऊपर नहीं आएगा, ना ही गिरेगा। तो आप अपना और भी काम कर सकती हैं मिठाई बनाते वक्त, यानी खोया बनाते वक्त। तो ये देखिए, इसको बीच बीच में आप कभी भी जब टाइम लगे तो साइडों से इसका जो मलाई पड़ता है उसको आप निकालते जाइए। और दूध को करीब जलते हुए आधा बन जाना चाहिए, यानी आधा लीटर दूध जब 250 एम एल आ जाए तभी आपको इसकी आगे की प्रोसेस करनी है। अब इसको हम रख देंगे ऐसे ही, 4 से 5 मिनट लगेंगे हाई फ्लेम पे, क्योंकि आधा लीटर दूध है, इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो दूध को हम इसी तरीके से उबलने देंगे करीब 5 मिनट के लिए। 5 मिनट के बाद आप देखिए दूध बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है, यानी कि आधा दूध जल चुका है और दूध हमारा बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। मैंने आँच को बिल्कुल लो पे कर दिया है। आप देख सकते हैं इसमें उबाल बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, बिल्कुल ये दूध उबल उबल के आधा हो चुका है। जब इस तरीके से दूध हो जाएगा, आँच को बिल्कुल लो पे कर दीजिए। अब जो हमने काजू पीस कर डाला रखा है उसको हम इसके अंदर डाल देंगे। तो सारे काजुओं को डाल करके इसे अच्छे से हमें मिलाना है ताकि जो दूध है उसके अंदर काजू का लम्स ना पड़े, क्योंकि काजू के अंदर ऑयल होता है तो बहुत ही जल्दी ये लम्स बनाने लगता है। अगर आँच को हम हाई पे या मीडियम पे रखेंगे तो दूध अगर उबलेगा तो इसमें लम्स बनने लगेंगे। इसीलिए मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पे गैस को कर दिया है ताकि जो हमारी कढ़ाई है वो बहुत ज़्यादा हीट ना हो और काजू अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देखेंगे दो मिनट भी नहीं लगेगा, ये जो हमारी खोया है बनके तैयार हो जाएगी। तो सबसे पहले इसको हमें अच्छे से इस तरीके से मिला लेना है ताकि काजू और दूध आपस में अच्छे से मिल जाए। तो इस बात का आपको काफ़ी ध्यान रखना है कि जब भी आप दूध के अंदर काजू के पाउडर को मिक्स करेंगी तो आँच को बिल्कुल लो पे रखना है, फिर ही आपको आँच को बढ़ाना है जब अच्छे से ये मिक्स हो जाए। अगर लो पे रहेगा आँच तो बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो मैंने आँच को मीडियम पे कर दिया है ताकि जो खोया है हमारा झटपट से बन जाए। एक मिनट ही लगेंगे अब इसको बनने में, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है। अब देखिए अच्छे से उबल रहा है, यानी कि खोया हमारा सूख रहा है बहुत ही जल्दी। जब हम इसमें काजू का पाउडर डाल देते हैं तो बहुत ही जल्दी ये सूखने लगता है, बिल्कुल ये लिक्विड फॉर्म में आना शुरू हो जाता है, क्योंकि जो काजू है वो दूध को ऑब्जॉर्ब कर लेता है अपने अंदर, वो बहुत ही जल्दी सुखाने लगता है दूध को। तो इसीलिए हमने आधा दूध जला करके तभी काजू को डाला है। आप इस तरीके से और ज़्यादा क्वांटिटी में भी खोया बना सकती हैं। यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, बहुत ही बढ़िया बनता है। जो हम बाज़ार से खोया लाते हैं उससे कहीं ज़्यादा ये टेस्टी खोया बन करके तैयार हो जाता है। एक बार अगर इस तरीके से आप खोया बनाकर टेस्ट करेंगी तो आप बराबर अपने घर में मिठाइयाँ बना के रखेंगी, कभी भी आप बाहर से कोई भी मिठाई लेकर नहीं आएंगी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आपके घर में शुगर पेशेंट है तो आप उनको इस तरीके से बना करके बिना इसमें कोई गुड़ या चीनी डाले भी उनको खोया बना करके या गुजिया बना करके खिला सकती हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए करीब एक मिनट हो गए हैं इसको मीडियम फ्लेम पे, तो काफ़ी हद तक जो दूध था वो सूख चुका है। अब खोया हमारा बनने को आ गया है। आँच को बिल्कुल लो पे हम इस टाइम पे कर देंगे, क्योंकि खोया जब बनना शुरू हो जाता है तो बहुत ही जल्दी जलना भी शुरू हो जाता है। तो इसका दूध पूरी तरीके से सूख चुका है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। इसको एक मिनट तक गैस को बंद करके ऐसे ही कढ़ाई में थोड़ा सा चलाऊंगी, क्योंकि कढ़ाई काफ़ी हद तक गर्म है। ये देखिए ये जैसे जैसे थोड़ा सा ठंडा हो रहा है, बिल्कुल जैसे हम बाज़ार से खोया लाते हैं उसी तरीके से बनता जा रहा है। तो मैंने अपने चैनल पे और भी काफ़ी सारी खोए की रेसिपी शेयर की है, प्लीज़ आप उनको भी देखिए। अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो आप वीडियो को आगे भी शेयर कीजिए। अगर आपको और भी कोई किसी चीज़ की स्वीट रेसिपी या कोई खोए की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। हम आपके लिए और भी हेल्पफुल खोए की रेसिपी लेके आएंगे। बहुत ही अच्छे अच्छे, बहुत ही सस्ते में आपका ढेर सारा खोया बनके तैयार हो जाएगा। तो ये लीजिए हमारा खोया बन चुका है। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, पूरी तरीके से प्रॉपर नहीं ठंडा हुआ है, लेकिन थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये शाइनी है, कितना ज़्यादा ये स्मूथ है, क्योंकि ये काजू के साथ बना है। जो काजू होता है ना उसका अपना भी ऑयल होता है जो कि बहुत ही हेल्दी होता है। तो आप इस रेसिपी को बना करके आप रख सकती हैं महीनों। इसको खोए को बना करके ना आप फ्रिज में डाल दीजिए, कोई टेंशन नहीं है, बिल्कुल भी नहीं ख़राब होता है। आप इससे कोई भी रेसिपी बनाइए, कोई भी स्वीट रेसिपी बनाइए या ऐसे ही अदर आप बिना चीनी के भी खा सकती हैं पेड़ा बना करके, तो बहुत ही अच्छा होता है।